यशो मती मैया के नंद लाला मैया तो इदरी देख रही है मुझे इनका थ्यार बंग करना पड़ेगो अजया यशो अजया यशो फिद रही है रुख्यों गए पोकुल नरेश मीठा ना दिया इसे लिए मैं अभी आई आपको कैसे पता चैला प्रभू कि मैया मिठाई लेने अवर्ष जाएंगे उनका पुत्ता रुम उल्ली अपनी मैया को भरी बाती जानता हूँ एक और व्यांचन लो जी सांती सिखाओ लो जल लो कान हा अभी तो वहाँ था कहाँ चला गो लक्तवा मैं कच्छ अधी की सोच रही हूँ उससे तो छोट लागी थी घर से आपके लिए बाहर क्यो आएगो वो अब ऐसा तो है ना कि मैं सोच्छू और काना सच्छी में मेरे घर आ जाए जी तो सच्छी में काना ही है यह सुद्वावी और नन्द भाया भी साथ में आया है क्या पर वो दूनों तो कही दिखना रहे ना कच्छों तो गड़ पड़ें यह तो मेरे घर आ रहे हैं सच्छी में है ना कहीं मैं कल्पना तो ना कर रही जे तो काना ही है भले ही चोरी चुपके आयो है पर है तो कान है और मैं क्या कर रही है ना ना मुझे इसको भीतर आने दिना चाहिए यह दवार खुल क्यों ना रही हो यदि मैं इसके सामने पड़ गी तो मुझे पतो कैसे चलेगो कि जे चुपचुपके क्यों आयो है क्यों आयो है जैसे ही जिक घर के देरी के भीतर पाओ रख तो इसकी प्रवेश करने से ही पूरा घर जगमग आ जातो क्यों आयो हिए पीतर कोई है तो ना इसमें कच्छू तो है ही ना वहाँ क्या खूज रही हुए जी जानकी नहीं तो की थी माखण में आके रखू है और या तो गड़ों में कुछ नहीं है मैंने कब कही इससे मैं तो बस सोच रही थी तो क्या मैं बूल बूल के सोच रही थी लगतो है अब पूप के पेटी बापिस जानव पड़ेगो माखण तो उपर टंगो है पर यदी काना ने देख भी लियो तो इतने उपर तक जिप पहुच के सपाएगो कर दो वसब सीगर ही मटकी का ढकन गिर जाए ताकि इसके धोनी काना को फिर से यहां कीच के लिया है हे नाला है तनिक रूपा करो कैसे भी ढकन गिरा दो ना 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 काना बिना माखन कै मतीजा कच्छू तो धनी आई थी यासे मिल गो इत्ता सारा माखन अब आएगो आनन्द जार नाला है झाला है झाल झाल तो क्या ची किवन मेरी इच्छा है पूरी खाना करने आयो है या। क्या रिष्णा और कॉरे मुझ मुझ मेरी खाना ठाव ने करने आयो है। क्या आयो है। पिर बहुत प्यार से माकन खिलाती कि यारी खिलिए कि अलुष कुल है कि यारी न्युव dönस्यारी तेमा किन दो आज तो लल्ला के भाग का भी आपको ही खाना पड़ेगो जे इत्ती सीगर सोग हो आप खाओ जी मुझे भसा के बड़े आनंद से सूरू है पर उससे क्या पतो कि जे बोजन कित्ता स्वादिस्ट है जिसकी कलपना भी ना की थी आज वो होगव आज कानहा मेरे घर पे माखन खा रहे हो है पर जी तो चोरी करने आयो है यापे हाँ जे बात सही है कि माखन की मटकी उतार के मैंने ही नीचे रखी थी पर इसने भी तो बिना पूचे साना माकन चट कर लियो जे तो चोरी ही हुई ना भाबी को पता चलगो तुने अच्छा ना लगेगो कानहा के साथ साथ मुझे भी दाट पड़ जाएगी क्या करूँ तू ही बता कानहा क्या होगो इससे अभास हो गया कि जे चूरी कर रहे हुए तू कोन है वहां क्यों छुपके बैठो है पूलना तेरे नाम क्या है और तूने पेरा जैसा मूर्म कुट क्यों पैनो है जानके ने तुझे पेरे पे तुनों बठाई हुई या अब हस क्यों रहे हो है मेरे चुबली तो ना कर लेगो सुन जानकी को खच्छू मती बहलियो वो ना बहुत बड़ी चापलूस है चापलूस? वो सीद्य जाके मैया को बता देगी अब मैया मेरा घर से बान करना बन करवा देगी तु मुस्करारो है ना सब सुनाई देरो है मुझे यदि मुझे तु फसाने के लिए सोच रहो है तु मती फसायो मेरे चुबली मती करो अरे हाँ बड़की में अभी बहुत माखन है हम दोनों बाट लेंगे मुझे मिट्रता करोगे क्या हुगो माखन खाये बीना काँ चले गयो जान की वो मैं ना मेरा प्रती बिम्ब है और जो पहले दिख रहो था वो तेरा प्रती बिम्ब था प्रती बिम्ब प्रती बिम्ब अर्था तेरी छाया ना ऐसा दिखतो हूँ हाँ चोड़ी करते हुए तो तू ऐसो ही दिखतो है काना मैंने रंगी हाथू पकड़ ली होए तछे आप सोच मैं या क्या दस्ता करेंगी तेरी कोई आवा सकता ना है मुझे पतो है आपका पेट भर कावन है ना बलकि मुझे तो जे भी लग रहो है कि आजकल सच्ची मैं मैं आप पे बिलकुल ध्यान ना दे पा रही है ऐसी अब ना मती बोलगा नजाने किते दिनों से मैं आपको ठीक से भोजन ना दे रही इसलिए तो आज आप दो जनका भोजन अगेले ही खा गए ऐसी कोई बात ना है यह सुधा ना, मैं सब समझती हूँ ना तुम्हे अच्छी मैया बन पाए और ना है अच्छी बतनी यह सुधा यह सुधा कैसी बात कर रही हो तो तुम तो बहुत अच्छी मैया हो और साथ ही संसार की सब से अच्छी पत्नी भी भोजन तो ऐसा बनाती हो जैसे मा अन्न पूर्णा का आसिरवाद हो तुम पर इसलिए तो इतना भोजन खा सको मैं और तुम्हे लगो के इतनी अधिक मात्रा में भोजन करना मेरे लिए दंड बन जाए स्वादेश्थ था सच्ची और नहीं तो क्या तो पहले क्यों ना बतायो कि भोजन अच्छा बनो है और हाँ लल्ला को भी बता देना कि मैं आपका ध्यान बहुत अच्छे से रखती हूं हाँ नहीं तो हाँ लल्ला हुट जाये फिर बता दूँग हाँ जी अज भरी दोपेरी में इत्ती कहरी नीम सोग हूजे इत्ती से खटपड भी ना हो रही हेल कर आयो यह सुधा ठक गए होगा तो सो गए हो वैसे इत्ता स्वादिश भोजन करने के पस्चात तो मुझे भी नीन आ रही मुझे को बता दूँगे जानकी बता दूँगी हाथ पकड़के सीधा उंके पास लेके जाऊंगी और बोलूँगी कि तूने चोड़ी से माखन खायो है ऐसा करोगी मेरी साथ प्रभू हमें इसी समय यहां से नौदो ग्यारा हो जाना चाहिए रुक कहें तो बहुत बुरा फस जाएंगे दोनों हाथ आंगू तब तो हाथ पकड़के ले जाओगी मेरी के पास स्रीकृष्णा कादा हरे हरे स्रीकृष्णा स्रीकृष्णा चोरी करते कानहा पकड़ा हुई चकित गोपी कैसा ये विकार स्पर्ष की आजयों फूली स्वयं को हो रही दिव्य से काकार हो रही दिव्य से काकार पता अज क्या हुओ जानकी तु ठीक तो है ना जिब वहां क्या देख रही है कौन है वहां जानकी जानकी तु ठीक तो है ना मिल गया जिसे खोज रहा था मिल गया वो मुझे जो कुकुल को रिनाश के अंधेरे में धकेल देगा कोई बहुत विकट असुर मिल गया है क्या महराज हाँ जिसे कोई भी छलिया अपनी माया से तरा जित नहीं कर सकता हाहाहा ऐसा असुर मिला है मुझे प्राप्ति जिसे किसी भी अस्त्रद्वारा नहीं मरा जा सकता और उस असुर का नाम है तो तो सुर्ज मिल टॉस्य तो टॉस्य श्यौट नहीं तो तो घ्राप्र टॉस्य बार इक दूस्यू तो जो टॉस्य बार पत्ली